कहना क्वार्डिलेटल ABCD बिया पैलोग्राम एक क्वार्डिलेटल बनाता है ABCD अब इसमें क्या बोल रहा है कि एंगल D एंगल D और एंगल B 180 डिगरी के एक्वल है अच्छा ये कोशन पूछ रहा है कि क्या क्वार्डिलेटल B पैलोग्राम बन सकता है अगर एंगल D और एंगल B के 180 डिगरी के लिए हो भी सकता है नहीं भी यानिकि यह पूछना चाड़ा है कि क्या क्वार्डिलेटल भी पैलोग्राम बन सकता है क्या पैलोग्राम की तीन properties हमें पता है opposites angle are equal adjacents angles जो होते हैं 180 degree के बराबर होते हैं और इसका जो bisect करती है वो equally bisect करती है, bisect each other जो डाइगनल्स होती है, वो bisect करती है each other, okay इन्होंने पहला point यह दिया था angle D plus angle B is equals to 180 degree यह चीज हो भी सकती है और नहीं maybe, maybe अब यह next part इतनों क्या बोला कि AB is equals to DC सही बात AB is equals to DC, 8 cm और 8 cm, next इन्होंने क्या बोला, कि AD जो है 4 cm है और BC 4.4 cm है जो कि possible नहीं होगा क्योंकि हमें पता है कि opposite sides भी equal होती हैं जिस तरीके से opposite angle भी equal होंगे तो यह वाली चीज possible नहीं है next question क्या है next part है angle A और angle C यानि कि angle A जो है वो कितना है, 70 degree और angle C कितना होना चाहिए 65 degree, जो कि possible नहीं है क्योंकि हमें पता है कि पैलोग्राम की property जो है opposites angles are equal बट यह भी possible नहीं होगा first वाला part हो भी सकता है quadrilator को पैलोग्राम बना भी सकता है और नहीं भी, it's maybe लेकिन second वाला और third वाला यह possible है ही नहीं कि वो quadrilator को पैलोग्राम बना सकता है ठीक है, यह नहीं होगा यह possible नहीं है, in two conditions के अंदर झालोग्राम बना सकता है